पंजाब गंबीर बिजली संकट दा सामना कर रहा है औज यह विच तोड़े दिमाग दे विच भी कई सवाल होंगे असी कुछ माहरां ते अधिकारियन अलगाल करके इना सवालां दे जवाब देन दी कोशिश किती है सवाल यह है कि पंजाब बिजली संकट दा सामना क्यों कर रहा है तो इथे संकट किना डूंगा है वर्तमान विच सुबे दे सारे प्राइवेट कोला अधारत प्लांटा विच लगबग देर दिन दा कोले दा स्टॉक है ज़रों की सरकारी मालके वाले प्लांटा विच लगबग चार दिना दा कोला स्टॉक है शनिवार नू कोले दे बाई रैकां दी कुल जरूरत दे मुकाबले सिर्फ ग्यारा रैकी प्राप्त होई सीगे खराब कोले दे पंडार दे कारण ए प्लांट अपनी उत्पादन समर्था दे पंजाब परसेंट तो काट ते काम कर रहे हैं अधिकारियां दा कहना है कि चोने दी बिजाई विच देरी अते चोने दिया किसमा ले सप्लाई दी लोड होन कारण खेती बारी खेतर दी मंग अजेवी काएं बिजली उत्पादन दी च्पंजा सो वी मेगावाट दी स्थापत समर्था पर सिर्फ अठाई सो मेगावाट ही बिजली पैदा किती जा रही है रोपर्ट प्लांट दे दो यूनिट बंद करने पे जड़ों की तलवंडी साबों ते लेरा दा एक यूनिट बंद रहां बा दो दरना ते भी बजार तो बिजली खरीद रहा है उना ने जसाए कि खेती बारी सेक्टर समेत राइदे खपतकारा नी मांग नूपूरा करन ली एक इता जा रहा है पीएस पीजली ने नौक टूबर नूँ स्तासी सो वद मेगावार्ट दी बिजली दी मांग पूरी किती है जड़ी किया तक सब तो वादसी की दास अक्टूबर नूँ एक्स्टेंच तो ग्यारा रुपे सठ पैसे दे दरते बिजली खरीदी गई उनना ने अग्य किया कि बिजली अजेही खरीदे बावजूद पीएस पीसील मांग गते सप्लाई दे वेचले पाड़े दो तो तिन केंटे दा काटल लगाना जरूरी होएगा सीमडी वेनु परसाद दा यह भी कहना है कि उस्तों बाद कोले दी मंग दे विच गिरावट आएगी ते जड़ी उपलबता है ओवज जाएगी यानि पंद्रा क्टूबर तोना दे कहना है कि जड़ी मंग हैगी है ओ तो एक कटेगी ते उस्तों बाद सप्लाई नॉर्मल हो सक दिये चीफ मिनिस्टर मुख मंत्री चन्नी चरंजी चन्नी ने भी कहा कि असी राज विच ब्लैक आउट नहीं होंदा वांगे उनना ने क्या कि केंदर नू इस बारे सुबा सरकार ने चिठी भी लिखिये कि कोले के दी सप्लाई वाद तो वाद ते जल्दी किराई जावे अर्विंद चाबडा बीबीसी चंडिकर